तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि स्पीड और velocity में क्या अंतर होता है? आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि स्पीड और velocity में क्या अंतर होता है, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे कि स्पीड किसे कहते हैं। तो देखो, जैसे मान लीजिए कि ये कोई पॉइंट है जिसको हम बोल सकते हैं स्टेशनरी पॉइंट या फिर रेस्ट, मतलब रुका हुआ है, और ये कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लीजिए कि ये कोई कार है जो क्या कर रही है, मूव कर रही है, ठीक है। अब ये इस पोजीशन से मूव करते हुए इस पोजीशन पर आ गए, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज हुआ होगा। पहला तो इसने अपनी पोजीशन में चेंज किया है। पोजीशन चेंज करने का मतलब है कि इसने कुछ दूरी तय किया है, डिस्टेंस, ठीक है। और दूसरी बात ये होगा कि जब इसने कुछ डिस्टेंस ट्रेवल किया है, इसने अपना पोजीशन चेंज किया है, तो उसमें कुछ टाइम लगा होगा। तो जो रेशियो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम का, उसी को हम स्पीड बोलते हैं। उसी को क्या बोलते हैं? स्पीड बोलते हैं। यानी कि कोई भी जो ऑब्जेक्ट है वो कितने समय में कितना दूरी ट्रेवल कर रहे, कर ले रहा है, उसका जो रेशियो है उसी को स्पीड कहते हैं। बिल्कुल सेम यही केस velocity में होता है, लेकिन थोड़ा सा अंतर होता है। velocity में क्या होता है कि डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम होता है, डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम होता है, ठीक है। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में ये अंतर होता है कि आप चाहे घूम घूम कर जाइए, चाहे जैसे भी जाइए, जो टोटल दूरी आपने ट्रेवल की है वो डिस्टेंस है, और जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आपने ट्रेवल की है वो डिस्प्लेसमेंट है। इसके बारे में आपको डिटेल में जब वीडियो बनेगा तो उसमें पता चल जाएगा। अभी आपको जानना है कि स्पीड जो होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम का रेशियो। velocity क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम का रेशियो। अब कोई भी ऑब्जेक्ट लगातार अपना पोजीशन बदल रही है, यानी कि कुछ दूरी ट्रेवल कर रही है with due to respect of time, तो वो होता है हमारा स्पीड, या हम उसे कह सकते हैं velocity. तो हम आज का टॉपिक में देखेंगे कि स्पीड और velocity में क्या डिफरेंस है। ये सब आपको नहीं लिखना है। आज का टॉपिक हमारा केवल है difference between speed and velocity. तो टॉपिक क्या है, distinguish between speed and velocity, यानी कि चाल और वेग में क्या अंतर है। तो पहले हमारा आ गया स्पीड, जिसे हम हिंदी में चाल कहते हैं, फिर हमारा आ गया velocity, जिसे हम हिंदी में वेग कहते हैं। अब लिखा हुआ है it is the distance covered by an object in a given interval of time. ये वह दूरी होती है जो किसी दिए गए समय में ट्रेवल करती है, तो उसे हम स्पीड कहते हैं। यानी कोई एक ऑब्जेक्ट है, जैसे कार है, व्हीकल्स, बाइक है, ह्यूमन है, एनिमल्स हैं, एयर है, कुछ भी है, जो क्या करता है कि कुछ फिक्स दिए गए टाइम में कुछ दूरी तय करता है, तो उसको हम बोलते हैं स्पीड। उसका जो रेशियो होता है उसे क्या बोलते हैं, स्पीड। जबकि velocity में क्या होता है कि velocity एक प्रकार का डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट दो पॉइंट के बीच की शॉर्टेस्ट दूरी को कहते हैं। तो जो डिस्प्लेसमेंट है किसी भी ऑब्जेक्ट का वो दिए गए इंटरवल ऑफ टाइम में, तो उसे हम velocity कहते हैं। यानी कि जो स्पीड है वो रेशियो है डिस्टेंस अपान टाइम का, velocity जो है वो रेशियो है डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम का। ठीक है, दूसरी बात करें अगर हम, जो स्पीड है वो एक स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी का क्या मतलब होता है? देखिए, स्केलर क्वांटिटी का मतलब होता है कि उसमें मैग्नीट्यूड भी हो, ठीक है, स्केलर क्वांटिटी में सिर्फ मैग्नीट्यूड हो। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है नंबर में कोई वैल्यू हो, जैसे कि फाइव हो जाए, टेन हो जाए, टेन मीटर पर सेकंड हो जाए, थर्टीन सेकंड हो जाए, है ना। तो ये सभी सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड है, वैल्यूज हैं। ठीक है, तो जो वैल्यू में कोई आंसर आए, नंबर में कोई आंसर आए, तो उसे हम मैग्नीट्यूड बोलते हैं। स्केलर क्वांटिटी में सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। जबकि अगर हम velocity की बात करें तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी का मतलब क्या है? वेक्टर क्वांटिटी का मतलब ये होता है कि मैग्नीट्यूड के साथ साथ इसमें डायरेक्शन भी दिया हो। वेक्टर क्वांटिटी का मतलब क्या है? मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी दिया हो। क्या दिया हो? डायरेक्शन। इसका मतलब क्या है? जैसे बोल दिया कि कोई ऑब्जेक्ट है वो फाइव मीटर पर सेकंड की स्पीड से ट्रेवल कर रहा है, लेकिन किस दिशा में ट्रेवल कर रहा है, तो आप बोलोगे नॉर्थ डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है। तो अब आपने यहाँ पर डायरेक्शन की भी बात कर दी है, आप बोलेंगे अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, तो आपने यहाँ पर दिशा की भी बात कर दी है, डायरेक्शन की भी बात कर दी है, तो वो वेक्टर क्वांटिटी हो जाता है। स्केलर क्वांटिटी मतलब केवल और केवल मैग्नीट्यूड वैल्यू, वेक्टर क्वांटिटी का मतलब होता है मैग्नीट्यूड भी होगी और डायरेक्शन भी होगा। तो अब हम बात करते हैं कि फार्मूला क्या होगा। तो देखिए स्पीड में जो हमारा फार्मूला होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ये हो गया हमारा स्पीड, ये हो गया हमारा डिस्टेंस और ये हो गया हमारा टाइम टेकन। अगर हम एसआई यूनिट की बात करें स्पीड का, तो वो हो जाता है मीटर पर सेकेंड। ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एम एस के पावर माइनस वन। ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं। ये एसआई यूनिट है। क्या है? एसआई यूनिट। किसका? स्पीड का। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि velocity का फार्मूला क्या होगा। तो velocity का जो फार्मूला होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट अपान टाइम। अब जैसे ये हमारे पास क्या है, velocity, और ये है डिस्प्लेसमेंट और ये अपान टाइम। velocity, इसका एसआई यूनिट क्या होगा? इसका भी एसआई यूनिट सेम ही होगा। क्या होगा? मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एम अपान एस, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं मीटर सेकेंड के पावर माइनस वन। ठीक है, तो ये हमारे क्या है, स्पीड और velocity के बीच में डिफरेंस। थोड़ा अगर हम टाइम ग्राफ की भी बात करें तो जो इसमें टाइम ग्राफ बनता है velocity का, वो कुछ ऐसे बनता है। इधर हो जाएगा हमारा टाइम और इधर हो जाएगा हमारा डिस्टेंस, ठीक। अब हमारा कुछ ऐसे हो सकता है स्पीड, ठीक है। लेकिन अगर हम velocity की बात करें तो इधर हो जाएगा हमारा टाइम और इधर हो जाएगा हमारा डिस्प्लेसमेंट। इधर क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। डिस्प्लेसमेंट को एस से रिप्रेजेंट करते हैं और ये हो जाएगा हमारा velocity, ठीक है। तो फिलहाल हमको इन सबसे मतलब नहीं है, हमको बस ये जानना है कि जो स्पीड है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम का रेशियो होता है। स्पीड स्केलर क्वांटिटी है, स्पीड का फार्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। velocity जो होता है वो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है और ये एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। velocity का फार्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ठीक है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को भी शेयर करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव देना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।